नमस्कार दोस्तों, Bihar Express में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, ट्रैक के किनारे जो F M लिखा हुआ होता है, इस F M का क्या मतलब होता है उसी को इस वीडियो में हम समझने वाले हैं। हालांकि इसका फुल फॉर्म जो है वो फॉलिंग मार्क होता है, लेकिन ये किस काम आता है और क्यों लगाया जाता है ट्रैक के किनारे, इसी को इस वीडियो में समझने वाले हैं। अगर आपको पहले से पता है तो comment करके आप जा सकते हैं, और अगर आपको नहीं पता है तो इस वीडियो को पूरा देखिए, समझ जाएंगे कि इस F M का क्या मतलब होता है। तो दोस्तों, वीडियो काफ़ी इंटरेस्टिंग होने वाला है, तो वीडियो को अभी से एक लाइक कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए इसी तरह के अपडेट पाने के लिए। तो चलिए हम बिना देरी के वीडियो को शुरू करते हैं। तो दोस्तों, ये F M जो शब्द है, इसका फुल फॉर्म फॉलिंग मार्क होता है, जो कि railway track के किनारे लगाया जाता है और ये दो ट्रैकों के बीच में लगाया जाता है। जहाँ से आपने देखा होगा लूप लाइन निकलती है, ट्रैक जहाँ से चेंज करती है ट्रेन, और प्लेटफॉर्म पर इंटर होने से पहले या फिर प्लेटफॉर्म से निकलने के बाद भी आपको ये सिंबल दिख जाएगा। खास करके इसको वाइट कलर में लगाया जाता है ताकि रात के समय में ये दिखे। अब क्योंकि जो ट्रेन के लोको पायलट हैं उनको सिर्फ आगे के बारे में पता होता है, वो आगे का सिग्नल देख करके, आगे का जो भी सिंबल है वो देख करके ट्रेन चलाते हैं, लेकिन पीछे के बारे में उनको पता नहीं होता है। इसीलिए पीछे में ट्रेन के जो लास्ट वाली बोगी है उसमें गार्ड भी रहते हैं और उस गार्ड का जो काम है वो इसी सिंबल को देखना है। जैसे कि अगर मान लीजिए कोई ट्रेन जो है वो प्लेटफॉर्म पर इंटर कर रही है, अगर लोको पायलट ने इस फॉलिंग मार्क से पहले ही गार्ड का डिब्बा जो पीछे ही रह गया और ट्रेन को रोक दिया तो इसमें दुर्घटनाएं हो सकती है, क्योंकि दूसरी वाली जो ट्रैक आप देख रहे हैं उस पर से अगर ट्रेन आएगी तो दोनों आपस में टकरा सकती है। इसीलिए इसको यहाँ पर ये फॉलिंग मार्क दिया जाता है और ये करीब साढ़े चार मीटर के आसपास ये इसका जो ये डिस्टेंस होता है, ताकि अगर यहाँ तक ट्रेन रुके और दूसरी ट्रैक पर कोई ट्रेन आए तो उसमें टक्कर ना हो। इसी को लेकर के ये F M जो लिखा हुआ होता है, फॉलिंग मार्क लिखा हुआ होता है। तो रात के समय में या फिर दिन के समय में भी आपने देखा होगा कि प्लेटफॉर्म पर ट्रेन रुकने के बाद थोड़ा सा फिर आगे चलती है और उसके बाद रुकती है, जिससे स्टेशन पर काफ़ी भगदड़ भी मच जाता है कि ट्रेन खुल गई है। दरअसल वो इसीलिए किया जाता है क्योंकि लोको पायलट को पता नहीं है कि पीछे हमारी बोगी जो है वो कहाँ पे रुकी हुई है। जब ट्रेन को रोक देते हैं उसके बाद जब गार्ड देखते हैं पीछे कि फॉलिंग मार्क को हमने फॉलो नहीं किया है, तो लोको पायलट से कहते हैं कि ट्रेन को थोड़ा आगे और बढ़ाइए क्योंकि फॉलिंग मार्क जो है वो हमारा कवर नहीं हो रहा है। तो कई बार आपने ये सिचुएशन देखा होगा कि ट्रेन रुकने के बाद थोड़ा सा आगे बढ़ती है और उसके बाद फिर से रुकती है। तो यही वो कारण होता है कि पीछे जो फॉलिंग मार्क लगा हुआ है उससे उसके आगे ट्रेन जाना चाहिए, ना कि उसके पीछे, क्योंकि अगर पीछे रहेगी तो दोनों ट्रेन का डिस्टेंस कम होने की वजह से दूसरी जो ट्रेन आएगी पीछे से उसमें टक्कर हो सकती है। इसी लेकर के ये फॉलिंग मार्क लगाया जाता है। और तो दोस्तों, रेलवे में कई सारे ऐसे सिंबल होते हैं जो हमें नहीं पता होता है, हम जैसे आम लोगों को पता नहीं होता है, लेकिन वो रेलवे के बड़े काम की चीज़ होती है। आपने ट्रैक के किनारे इस तरह के बॉक्स भी लगे हुए देखे होंगे और उसमें क्या रहता है और वो कैसे काम करता है, अगर आपको नहीं पता है तो इस वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूंगा, आप जा करके वहां से उस वीडियो को भी देख सकते हैं और कैसे काम करता है वो बॉक्स आप समझ सकते हैं। तो इस वीडियो में इतना ही। अगर वीडियो अच्छा लगा तो ज़रूर इसे लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें और comment करके हमें ज़रूर बताएं कि यह जानकारी आपको पहले से पता थी या नहीं थी। दोनों सूरत में आप comment करके हमें ज़रूर बताएं और चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि इसी तरह की हर जानकारी जो आप तक पहुंचती रहे। तो चलिए इस वीडियो को यहाँ पर एंड करते हैं और आपसे मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में। तब तक देखते रहिए बिहार एक्सप्रेस यूट्यूब चैनल।